जय हिंद दोस्तों, rakshit khanna के इस चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस video में मैं आपको एक लैटर समझाऊंगा और ये लैटर कोई ऐसा वैसा लैटर नहीं है। ये लैटर उन pensioners के लिए है जिनको Orop 2 का फायदा नहीं मिला, जिनको इक्वल Msp नहीं मिल रही है, जिनको बढ़ी हुई Msp नहीं मिल रही है, जिनको सीएसडी से रिलेटेड प्रॉब्लम है, जिनको ईसीएचएस से रिलेटेड प्रॉब्लम है, यानी pension से रिलेटेड प्रॉब्लम है, तो उन pensioners के लिए ये लैटर लिखा गया है। और किसने ये लैटर लिखा है? ये लिखा है ब्रिगेडियर इंदर मोहन सिंह जी ने, जो रिटायर्ड है। दोस्तों, ये लैटर लिखते रहते हैं ओ आर JCO's के फेवर में। बाकी देखेंगे इसका नतीजा क्या रहता है भारत सरकार की तरफ से, वो बात की बात है। फिलहाल हम समझ लेते हैं कि इस लैटर में लिखा क्या है। ये लैटर लिखा गया है 23 मई को, अभी का ये लैटर है, और ये लैटर लिखा गया है air chief marshal Vivek Ram Chaudhari ji को, जो है पीवीएसएम, एवीएसएम, वीएम और एडीसी, यानी एयर Headquarter को ये लैटर भेजा गया है। ये लैटर है Orop 2 के संबंध में, Msp के संबंध में, ईसीएचएस के संबंध में, स्पर्श में जो प्रॉब्लम्स आ रही हैं उनके संबंध में, यानी आपके फेवर में ये लैटर है। लिखा क्या है मैं आपको मेन मेन चीजें समझा देता हूं। इसमें सबसे पहली बात करी है Orop 2 की। इन्होंने बताया है कि जो Orop 2 की pension टेबल में जो गलती है उनकी प्रॉब्लम को समझ सकते हैं एयर Headquarter. क्या लिखा है इसमें? No one knows it better than the Indian Air Force because Indian Air Force manage the pay and pension entitlement. जो इंडियन एयरफोर्स है वो अच्छी तरीके से पे और pension के बारे में जानता है और इसका काम होता है अकाउंट्स डिपार्टमेंट में। तो Orop 2 की pension टेबल की जो गलती है उनको अच्छे से समझ सकता है इंडियन एयरफोर्स। बाकी जो अदर डिपार्टमेंट है वो इतनी अच्छे से नहीं समझ सकते जितना इंडियन एयरफोर्स समझता है। तो इन्होंने सारी जिम्मेवारी एयर चीफ मार्शल को दी है कि इन चीजों को देके सुधारे, भारत सरकार के सामने रखे। एक चीज दोस्तों मैं आपको समझाना चाहूंगा, पहले एक एयर Headquarter का रिप्लाई आया था जिसमें कुछ pensioners ने ग्रीवांस डाला था, शिकायत डाली थी कि ये ये प्रॉब्लम्स चल रही है pension से रिलेटेड, Msp से रिलेटेड। तो एयर Headquarter ने जवाब दिया था कि सिर्फ एक्स ग्रुप के जो pensioners हैं उनके साथ समस्या है, बाकी सब चीजें ठीक है। यानी भारत सरकार द्वारा जो Orop 2 pension table बनाई है वो ठीक है, Msp भी, अ, में ज्यादा कुछ प्रॉब्लम नहीं है, जो मिल रही है वो ठीक है। एयर Headquarter ने साफ रिप्लाई दिया था, वो पहले मैंने उस पर एक video भी बनाया था जिसमें उसने बताया था कि जो एक्स ग्रुप के pensioners हैं जिनको दो भागों में बांट दिया, table number 7, table number 8, pre और पोस्ट, वो वहां पर गलती है भारत सरकार की, उसे सुधारना चाहिए, बाकी चीजें ठीक है। तो दोस्तों जो इन्होंने लैटर लिखा है, अब देखने वाली ये बात है कि जो एयर Headquarter है वो इस पे क्या देखता है। इन्होंने लिखा है कि सीजीडीए इस पर अभी काम नहीं कर रहा है, यानी सीजीडीए, पीसीडीए अगर उनको बोलो कि आप Orop 2 pension table में जो गलती है उनको देके सुधारे, वो सिंपल सा रिप्लाई देते हैं कि ये उनका काम नहीं है, भारत सरकार का काम है।
तो दोस्तों सीजीडीए क्या कहता है? CGDA takes credit of saving a few hundred और a few thousand crore for the government. इसमें इन्होंने बताया कि जो सीजीडीए है उसने भारत सरकार का काफी पैसा बचाया है, यानी जो एक्चुअल पैसा OR JCOs को मिलना चाहिए pension पे वो नहीं मिला, यानी जो आपको असली Orop मिलनी चाहिए थी वो नहीं मिली, तो सरकार का पैसा बचा ही है ऑटोमेटिकली। बाकी इन्होंने बताया कि जो Orop 2 की pension टेबल में जो गलती है उसको अच्छे से देखे इंडियन एयरफोर्स, और मीटिंग ऑर्गेनाइज कराई जाए सीजीडीए, सीडीए और वेटरन ऑर्गेनाइजेशंस की, और उसमें कुछ जो बड़े अधिकारी हैं वो भी उसमें शामिल हो, यानी जो OR JCOs हैं उनके जो संगठन है वो आए, कुछ अधिकारी आए, कुछ सीजीडीए के लोग आए, एक मीटिंग बैठे और वो pension टेबल की गलतियों पर चर्चा करें, जो प्रॉब्लम्स आ रही हैं पेंशनर्स के साथ, एक मीटिंग ऑर्गेनाइज होनी चाहिए। इन्होंने ये तो ठीक कहा है, मीटिंग ऑर्गेनाइज होनी चाहिए, OR JCOs को भी शामिल करना चाहिए, पता लगे उनकी क्या मांगे हैं, वो क्या कहना चाह रहे हैं, ताकि भारत सरकार के सामने मांगों को रखा जाए। मांगों को रखने का सिलसिला कंटिन्यू चलना चाहिए, ये बंद नहीं होना चाहिए। तो दोस्तों Orop 2 में इन्होंने ये चीज बताई, क्योंकि अभी इतनी जल्दी ये मैटर सुलझेगा नहीं, थोड़ा इसमें टाइम लगेगा, पता नहीं भारत सरकार आगे सुनेगी या नहीं सुनेगी। फिलहाल इन्होंने ये लेटर लिखा है और सीधा भेजा एयर चीफ मार्शल को। तो दोस्तों एक तो ये Orop 2 के बारे में लिखा, फिर लिखा Msp के बारे में। इन्होंने Msp के बारे में लिखा है, इन्होंने वैसे ऑफिसर्स की चर्चा नहीं करी, इन्होंने कहा है एमएनएस को ज्यादा Msp क्यों दी जा रही है, उनको दस चार सौ, दस आठ सौ क्यों दी जा रही है, बल्कि वो कॉम्बैट सोल्जर नहीं है, कॉम्बैट सोल्जर तो OR JCOs है, वो फ्रंट लाइन कमांडो है, तो उनको बढ़ी हुई Msp क्यों नहीं दी जा रही है। और इन्होंने एक और चीज समझाई है Msp के बारे में, क्या लिखा है, that basic of Msp and basic pay are not related. कई लोग ये समझने के लिए तैयार नहीं है कि बेसिक पे और Msp का कोई रिलेशन नहीं है। Msp है मिलिट्री सर्विस पे, एक तरीके का जोखिम भत्ता है जो अलग से काउंट हो सकता है बढ़ाने के मामले में। तो दोस्तों बेसिक पे में इसका कोई एनरोल नहीं है, pension बनाने के लिए Msp इंक्लूड होती है बेसिक पे में। ये इन्होंने ये कहा है कि आप Msp और बेसिक पे को इंक्लूड नहीं करें, इसका कोई रिलेशन नहीं है आपस में। JCOs and NCO read as the when we want Msp on basic pay. कई JCOs, NCOs उसे पढ़ रहे हैं कि बेसिक पे पर Msp इंक्लूड होनी चाहिए, pension पे इंक्लूड होनी चाहिए, लेकिन वैसे इसका पार्ट नहीं है। We are aware that such entitlement are decided in Pay-Commission are not part of Orop 2. और Orop 2 में Msp का कोई पार्ट नहीं है और ये डिसाइड करते हैं Pay-Commission वगैरह। Msp जो है वो डिसाइड होती है Pay-Commission द्वारा। A formal response for service headquarter should be issued regarding Msp। और दोस्तों इसी के लिए सर्विस जो Headquarter है उनको Msp के बारे में कुछ चीजें डिस्कस करनी चाहिए, उनको भी आगे आना चाहिए। बाकी दोस्तों इन्होंने एनएफयू के बारे में बताया, Echs के बारे में बताया कि Echs में जो मेडिसिन है वो प्रॉपर नहीं मिल पाती, वो प्रॉपर मिलनी चाहिए, उसका मुद्दा उठाया। एडीएलआर स्कीम के बारे में बताया कि army personnel dependent on Indian Air Force canteen are not given ADLR grant, यानी जो एडीएलआर ग्रांट है वो यहाँ पे प्रोवाइड नहीं हो रही है तो उसको वहाँ पे रिजॉल्व करा जाए। स्पर्श से रिलेटेड इन्होंने एक चीजें बताई हैं, स्पर्श में जो दिक्कतें आ रही हैं उनको सॉल्व करा जाए। Air Force veteran have suggested better coordination between AFRO and Sparsh team to settle pension dispute of Indian Air Force veterans. बाकी जो एयरफोर्स वेटरन्स हैं उनका कोऑर्डिनेशन अच्छा हो, एएफआरओ और स्पर्श टीम के साथ जो भी प्रॉब्लम्स है उनको दूर किया जाए। बाकी इन्होंने बताया कि रिटायरमेंट के बाद किस तरीके से रीसेटलमेंट होना चाहिए। तो दोस्तों ये चीजें मैंने आपको समझाई। वैसे एयर Headquarter ने पहले ही रिप्लाई दे दिया है कि उन्हें जो गलतियां नजर आई हैं वो एक्स ग्रुप के जो पेंशनर्स हैं उनके साथ जो नाइंसाफी हुई है, जो प्री 2016 के पेंशनर्स हैं उनको बासठ सौ रुपए मिलने चाहिए। सिर्फ एयर Headquarter को वही प्रॉब्लम नजर आई, बाकी और प्रॉब्लम उन्हें नजर नहीं आई जो उन्होंने पहले जवाब दिया था। तो दोस्तों आगे पता नहीं कि इसका इंपैक्ट क्या पड़ता है, वो क्या रिप्लाई देते हैं इसका एयर चीफ मार्शल या फिर इनके जो अधिकारी वर्ग हैं, बाकी हम आगे देखेंगे। तो दोस्तों ये चीजें मैंने आपको समझाई, आप भी नीचे मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आप क्या जानते हैं, आप क्या समझते हैं इस लैटर को लेकर। तो दोस्तों video में यही एंड करता हूँ। Video आपको अच्छा लगता है video को लाइक करें और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you so much.